मलिक साहब, आपका हमारे चैनल में स्वागत है।
धन्यवाद, धन्यवाद कोमल।
सर, आज मैं आपसे पूछना चाहती हूँ कि आस्था और शिक्षा का क्या मेल है? लोग कहते हैं जो शिक्षित होते हैं वो कभी आस्था पे भरोसा नहीं करते, लेकिन आस्था करना बहुत ज़रूरी है। आजकल स्टूडेंट्स को सबसे ज़्यादा आस्था में भरोसा दिलाने के लिए पेरेंट्स भी बहुत ज़्यादा इंसिस्ट करते हैं, तो ऐसा क्यों होता है? क्या है ये आस्था?
कोमल देखो, आस्था अब यानी भगवान को हमने किसी को किसी ने देखा तो है नहीं। हाँ, मानते हैं कोई शक्ति है जो सृष्टि को चला रही है, सारे काम हो रहे हैं। तो मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप पूजा पाठ मत करिए, ठीक है, जिस जिसकी श्रद्धा है अपने अपने धर्म के मुताबिक, अपने अपनी मान्यताओं के मुताबिक, कोई गुरुद्वारे में जाके मत्था टेक रहा है, कोई मंदिर में जाके कर रहा है, कोई गिरजाघर में कर रहा है, कोई मस्जिद में कर रहा है, मैं उसके लिए मुझे कोई एतराज़ नहीं है, सब अपने धर्म के मुताबिक मत्था टेकिए। लेकिन एक चीज़ से मुझे बड़ी तकलीफ़ है, मैं इसके ख़िलाफ़ हूँ। अगर कोई लोग नाराज़ होंगे तो ये उनकी मर्ज़ी की बात है, लेकिन मैं इस चीज़ से मैं ख़िलाफ़ हूँ और मैं सलाह दूंगा कि ऐसा ना करें। यानी हम मंदिरों में और इन धार्मिक स्थानों में जा जा के दुनिया भर का पैसा चढ़ाते हैं, मुझे ये चीज़, मैं इसके ख़िलाफ़ हूँ। भगवान, अब देखिए, भगवान जो, अगर आप भगवान को मान रहे हैं और आप ये कह रहे हैं कि वही हमारा ये धंधा चलवा रहा है, हमारा व्यापार चल रहा है भगवान की कृपा से, तो वो आपको पैसे तो वो दे रहे हैं ना, फिर आप उनको क्या दिखा रहे हो? आप अपने आप को ज़्यादा अमीर बनकर दिखा रहे हो कि भगवान मैं आपको देने के लिए आया हूँ आज। यानी जो उन्हीं से तो आप मांग रहे हो, झोली फैला फैला के उसके दर पे जाके झोली फैला के मांग रहे हैं। जब उसने हमें धंधा दे दिया, काम दे दिया, तो फिर उसी को वापस करने चले गए। इससे अच्छा है अगर इसको पैसे को, अगर आपके पास सरप्लस है तो इस पैसे को गरीब को दीजिए। यानी आप गरीब जो है उसको, वो बीमार है, इलाज नहीं हो पा रहा है, उसकी शिक्षा नहीं हो पा रही है, आप गरीब को दीजिए। और आपने अगर गरीब की मदद कर दी है तो मैं समझता हूँ भगवान तो उसी में खुश है। भगवान कभी नहीं कहता कि मुझे दो या मेरे दर पर चढ़। अच्छा, अब आपने जाके चढ़ा दिया, जो भी जिसकी आस्था है उसने मंदिर में जाके पैसा चढ़ा दिया, आपको क्या मालूम वो कहाँ इस्तेमाल होगा। मैं किसी पुजारी के ऊपर कोई प्रश्न चिन्ह नहीं लगा रहा हूँ, लेकिन क्या पता है आप तो चढ़ा के आगे वो पैसा कहाँ जाएगा, किसके पास जाएगा? वो पुजारी के पास रहेगा या पुजारी किसी नेक काम में लगाएंगे, या हो सकता है कोई और गुंडे बदमाश आकर के पुजारी को यहाँ गन लगा करके उस पैसे को लूट के ले जाएंगे। मतलब उस पैसे को कहाँ, पहली बात तो जो चढ़ा रहा है उसका भी क्या पता वो अपनी कमाई का चढ़ा रहा है या कहाँ कहीं से इधर उधर से उठा के लाया है, क्योंकि उसको भगवान को खुश करना है और आगे और कुछ बड़ी झोली फैला करके उससे मांगना है। इससे बढ़िया है मंदिर के बाहर आपको कितने गरीब मिल जाएंगे, वहाँ आप उनको छोड़ करके सीधे अंदर जाते हो और अंदर जाके झोली फैलाते हो। तो मैं इसके खिलाफ हूँ। शिक्षा, जहाँ तक शिक्षा आपने बताया को ठीक है, पढ़े लिखे लोगों को सचमुच इसकी तरफ ये ज्ञान होना चाहिए। मैं बिल्कुल नहीं कह रहा हूँ भगवान नहीं है, क्योंकि इसमें एक बहस का मुद्दा हो जाएगा। ये भगवान है, सब मानते हैं अपने अपने तरीके से, अपने धर्म के मुताबिक उसकी उसमें आस्था रखिए, आप उसकी पूजा पाठ करते रहिए, कोई इतराज़ नहीं है। कोई तो आपकी अंतरात्मा की अगर ये शांति हो रही है कि मैंने अपने भगवान की पूजा की है, बहुत अच्छी बात है। लेकिन धन वहाँ चढ़ाना, इस धन को आप शिक्षा में लगाइए। और मैंने देखा है, बहुतों को देखा है, जिसके बच्चे उनकी शिक्षा पे पैसा नहीं खर्च किया जा रहा है या उनके इलाज पे पैसा नहीं खर्च किया जा रहा है, लेकिन वो मंदिरों में जाके चढ़ा रहे हैं। तो ये ये आडंबर है, ये विडंबना मुझे नहीं समझ में आ रही है, ये क्यों ऐसा लोग करते हैं, दिखावा, ये सिर्फ दिखावा करते हैं। इसकी बजाय ठीक है, आप अपनी आस्था को रखिए, आप अपना भगवान में अपना ध्यान लगाइए, उसकी पूजा पाठ करिए, लेकिन पैसा वहाँ मत चढ़ाइए। भगवान पैसा देता है, अगर आप समझते हैं कि आप इसी उम्मीद से गए कि वो हमें दे रहा है, तो फिर आप उसको देने के लिए कैसे चले गए? आप गरीबों की सेवा करिए, मानव जाति की सेवा करिए, और बहुत सारे नेक काम हैं, आप उन पर लगा दीजिए। ऐसे ऐसे अनाथ बच्चे आपको मिलेंगे यहाँ, जिसको पीने के लिए पानी तक नहीं मिलता है, नहाने के लिए पानी नहीं मिलता है, खाना नहीं है, आप उन बच्चों की सेवा करिए। कोई आप इस टाइप की चैरिटी वगैरह कुछ आपने खोल दीजिए, उन बच्चों की शिक्षा के लिए आप इंतज़ाम कीजिए, उनके चिकित्सा के लिए इंतज़ाम कीजिए। तो मैं ये मतलब आस्था के नाम से, और बहुत लोगों ने तो दुकानें खोल रखी हैं आस्था के नाम से, मंदिर गुरुद्वारे भी छोड़िए, अब कई सारे, बहुत सारे अच्छे भी हैं, बहुत सारे ऐसे नकली हमारे देश में बाबाओं की संख्या बढ़ती जा रही है जो आस्था के नाम पर जनता को लूट रहे हैं, देश को लूट रहे हैं। और ऐसे ऐसे लोग मैंने देखे हैं कोमल, अपनी आंखों से देखे हैं, घर में माँ बाप भूखे मर रहे हैं, उनको दो वक्त की रोटी नहीं है, लेकिन वहाँ जा कर के थैलियाँ चढ़ा के आते हैं। क्या मिलेगा उनको? कुछ नहीं मिलेगा। सबसे बड़े भगवान, अगर आपने सचमुच भगवान के साक्षात दर्शन करने, हमने तो भगवान को तो नहीं देखा, लेकिन साक्षात भगवान घर में बैठे हैं, माँ और बाप, उनके चरणों में मत्था टेकिए, उनकी सेवा करिए, भगवान वहीं आएंगे, वहीं प्रकट होंगे। भगवान खुद ब खुद आ जाएं, आपको मंदिर और गुरुद्वारे में ढूंढने की जरूरत नहीं है। भगवान आपको वहीं आकर के प्रकट होंगे, वहीं आपसे मिलेंगे और आपकी पूरी मनोकामना पूरी करेंगे। आपने सच्चे दिल से माता पिता की सेवा कर दी, भगवान की हिम्मत नहीं है कि वो आपकी आ, आपका ध्यान ना रखें, वो खुद ब खुद, क्योंकि वो तो चाहते ही हैं माँ बाप की सेवा करो, तुम्हें मैं कोई कमी नहीं रहने दूंगा, तुम्हारे मैं सारे भंडार मैं भर दूंगा। तो ये आस्था के नाम पर मैं जो ये चल रहा है कोमल, मुझे इससे बहुत तकलीफ़ है, मेरा व्यक्तिगत विचार है, तो मैं इसके ख़िलाफ़ हूँ और निवेदन करूंगा आपके माध्यम से पूरे देशवासियों से, आप अपना आस्था में अपना रखिए, अपना ध्यान रखिए, अपने अपने धर्म के मुताबिक पूजा करिए, लेकिन पैसा वहाँ ना चढ़ाइए। अगर आपके पास अपने परिवार के अलावा पैसा है तो वो गरीबों पर खर्च करिए, उनके इलाज पर खर्च करिए, उनकी शिक्षा पर खर्च करिए, उससे देश बढ़ेगा। जब हमारे बच्चे अगर शिक्षित होंगे तो देश तरक्की करेगा, देश तरक्की करेगा तो विश्व शक्ति बनेगा। तो मैं इसके बिल्कुल खिलाफ हूँ, आस्था के नाम से जो पैसे का लूट हो रही है। और आप देखिए, वो भगवान तो चलो ठीक है, हमने नहीं देखा वो थैली चढ़ाई उसके पास गई या नहीं गई, कहाँ गई वो थैली, लेकिन बाबाओं के पास चढ़ती वो थैलियाँ सबको नज़र आती, वो कहाँ जाती हैं। तो मेहरबानी करके मैं देशवासियों से ये कहूँगा कि ये चढ़ाने वाला खेल बंद करिए और आप पैसा, सबसे पहले आप अपने परिवार को ठीक ठाक, अपनी उनको पालन पोषण ठीक करिए, उनको अच्छी शिक्षा दीजिए। उसके अलावा आपके पास अगर पैसा है, सरप्लस है, तो आप इसी देश की धरती से कमा रहे हो, तो आपका हक बनता है, फ़र्ज बनता है कि इस देशवासियों के लिए जिसको ज़रूरत है उनकी आप सेवा कीजिए। बस ये मेरा संदेश है कोमल।
सर, आजकल बहुत सारे एजुकेटेड लोग ही सबसे ज़्यादा मंदिरों में जाके और सबसे ज़्यादा ही चढ़ावा चढ़ाते हैं, तो उसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे?
बस वही है, वही है, दुखद है, दुखद है कोमल। ये पढ़े लिखे लोगों को तो खुद आगे आकर के बल्कि बाकियों को रोकना चाहिए। आप बिल्कुल सही कह रहे हैं, मैंने देखा है, ज़्यादा, जितने ज़्यादा पढ़े लिखे हैं उतने ज़्यादा वो भ्रम में आ जाते हैं, उतने ज़्यादा ये सुनते रहते हैं टेलीविज़न पर, बाकी चीज़ें नहीं सुनेंगे, बाबाओं के भाषण सुन। मैं बाबाओं के किसी के व्यक्तिगत तौर पर मैं खिलाफ नहीं हूँ, लेकिन जो दुकान चला रहे हैं, ऐसे बहुत सारे बाबा हैं जो दुकान चला रहे हैं, जनता को लूट रहे हैं, मैं उनके खिलाफ हूँ। और उन शिक्षित लोगों से भी मैं विशेष निवेदन करूँगा कि आप अपनी शिक्षा का इंतज़ार, जो इसका इस्तेमाल किसी अच्छे काम में कीजिए, देश की तरक्की के लिए कीजिए। बाबाओं के चक्कर में या आस्था के चक्कर में शिक्षित लोगों को वहाँ जाकर पैसा लुटाने की बहुत गलत बात है, मैं इसके खिलाफ हूँ। मैं अपील करूँगा कि वो ऐसा ना करें, उस पैसे को आप देश को ऊपर उठाने के लिए यूज़ कीजिए। आपने कमाया है, इसी धरती से कमाया है, तो उस कमाई के ऊपर इस देशवासियों का भी हक है। तो आपके पास अगर ज़्यादा पैसा आ गया, सरप्लस हुआ है आपकी मेहनत से, तो आप देश के काम लगाइए उसको, देश को ऊपर उठाने के लिए उसका इस्तेमाल कीजिए।
अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।